हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की मैथ्स का जो थर्ड चैप्टर है Coordinate Geometry, उसके most important multiple choice question करेंगे जो कि फर्स्ट टर्म के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, किसी बिंदु का भुज उसकी दूरी होती है। The abscissa of a point is the distance of the point from. तो यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, ओरिजिन या नन ऑफ दीज। तो पहले इसको समझते हैं कहना क्या चाह रहा है। तो यहाँ पर मैं एक कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ कर लेता हूँ पहले। तो ये हमारा एक्स एक्सिस होता है और ये वाई एक्सिस होता है। अब हम अगर कोई भी पॉइंट प्लॉट करते हैं उसमें एक्स कोऑर्डिनेट होगा और वाई कोऑर्डिनेट होगा, ठीक है। अगर मैं ये पॉइंट कहीं प्लॉट करूँ, जैसे कि ये पॉइंट हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा है, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, ठीक है। अब इसमें पूछा है the abscissa of a point is the distance of the point from. जो एब्सिसा है, एब्सिसा हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, भुज बोलते हैं, और ये क्या होता है, एक्स कोऑर्डिनेट होता है। एब्सिसा हमारा क्या होता है, एक्स कोऑर्डिनेट होता है। तो ये कहाँ से दूरी बता रहा है, किसकी दूरी बता रहा है, ये हमारा वाई एक्सिस से दूरी बता रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाई अक्ष से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब बोला है किसी बिंदु का वाई निर्देशांक उसकी दूरी होता है। The Y coordinate of a point is the distance of the point from. अब ये क्वेश्चन भी बिल्कुल सेम वैसे ही जैसा फर्स्ट क्वेश्चन था, उसमें हमारे पास एक्स एक्सिस का पूछा था, इसमें वाई एक्सिस का पूछा है। तो अगर मैं यहाँ पर कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ करूँ, ये एक्स एक्सिस हो गया, वाई एक्सिस, ठीक है। अगर पॉइंट मैं देखता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर एक पॉइंट है एक्स वाई, ठीक है। तो बोला है वाई के निर्देशांक किसकी दूरी होते हैं, ये एक्स एक्सिस से दूरी बताते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, एक्स अक्ष से। अगला क्वेश्चन है, वह बिंदु जिसके दोनों निर्देशांक ऋणात्मक हैं स्थित होगा। If both the coordinate of a point are negative then that point will lie in. तो यहाँ पर कार्टेशियन प्लेन में आपको पता है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे पास एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स हमारा नेगेटिव होता है, वाई पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे तीन दोनों नेगेटिव होते हैं और चौथे क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव होता है, ठीक है। यहाँ बोला है कि किस क्वाड्रेंट में दोनों ही कोऑर्डिनेट नेगेटिव होंगे, माइनस के होंगे, तो किसमें होंगे, थर्ड में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, किसी बिंदु, यदि किसी बिंदु का भुज शून्य है तो वह बिंदु सदैव स्थित है। If abscissa of a point is zero then the point will lies. तो यहाँ बोला है अगर कोई पॉइंट है जिसका एक्स कोऑर्डिनेट भुज जो है वो हमेशा ज़ीरो हो, यहाँ पर कुछ भी हो, वाई की वैल्यू वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, माइनस में भी हो सकती है, ठीक है। तो ये पॉइंट हमेशा कहाँ लाई करेगा, तो ये पॉइंट हमेशा कहाँ लाई करेगा, वाई एक्सिस पे ही लाई करेगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, यदि x हमारा बड़ा है ज़ीरो से, y जो है छोटा है ज़ीरो से, तो बिंदु x माइनस वाई में स्थित होगा। तो कहाँ स्थित होगा? X हमारा प्लस हो और y हमारा माइनस हो तो ये होगा हमारे चौथे क्वाड्रेंट में, option number D, fourth quadrant. Next question देखते हैं। अगला है, बिंदु ए ज़ीरो स्थित है, तो ए ज़ीरो कहाँ स्थित होगा? इसको पहले ग्राफ के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ कर दिया, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। अब यहाँ पर वाई कोऑर्डिनेट तो ज़ीरो है और एक्स कोऑर्डिनेट कुछ भी हो सकता है। अगर वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो है तो हमारा ये जो पॉइंट है हमेशा एक्स एक्सिस पे ही लाई करेगा, ठीक है, वो नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक्स अक्ष पर, on X axis. Next question है, चौथे चतुर्थांश में स्थित किसी बिंदु के भुज और कोटि के क्रमांश चिन्ह हैं। Signs of abscissa and ordinate of a point in the fourth quadrant are respectively. तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, एक्स पॉजिटिव होता है और वाई नेगेटिव होता है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बिंदु का भुज धनात्मक होता है, ordinate of a point is positive is. तो हमें ये बताना है कि जो ऑर्डिनेट है, मतलब कि वाई कोऑर्डिनेट है, ठीक है, वो किस किस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होगा। तो देखिए, अगर मैं यहाँ पर फर्स्ट क्वाड्रेंट बताऊँ तो इसमें हमारा जो है दोनों पॉजिटिव होते हैं। सेकंड क्वाड्रेंट में हमारे पास एक्स नेगेटिव होता है और वाई पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों ही नेगेटिव होते हैं और फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारे पास एक्स पॉजिटिव होता है, वाई नेगेटिव होता है। हमें पूछा है कि ऑर्डिनेट मतलब कि वाई कोऑर्डिनेट किस में पॉजिटिव होंगे, तो एक तो फर्स्ट में होगा और एक सेकंड में होगा, तो option number option number B इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह बिंदु जो y अक्ष की ऋणात्मक दिशा में y अक्ष पर 10 मात्रक की दूरी पर स्थित हो। The point which lies on y axis at a distance of 10 unit in negative direction on y axis. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ज़ीरो माइनस टेन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, वे बिंदु जिनके भुज और कोटि विभिन्न चिन्हों के होते हैं स्थित होंगे। The point whose abscissa and ordinate have a different sign will lie in. अब बोला है कि डिफरेंट साइन के हों, वो कौन से क्वाड्रेंट में होंगे, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो दोनों पॉजिटिव होते हैं, ठीक है, और सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव और पॉजिटिव, थर्ड वाले में दोनों नेगेटिव होंगे और चौथे वाले में पॉजिटिव और नेगेटिव होगा, ठीक है। तो किस क्वाड्रेंट में डिफरेंट होते हैं, तीसरे में और चौथे में, तो ऑप्शन नंबर हो दूसरे में और चौथे में, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर हमें पाँच पॉइंट दे रखे हैं और ये बताना है कि कौन कौन से पॉइंट हैं इन पांचों में से जो एक्स एक्सिस पे लाई नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आप पॉइंट को प्लॉट करोगे तो हमारा पी पॉइंट जो है पी पॉइंट जो है ये हमारा एक्स एक्सिस पे नहीं आएगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं क्यू पॉइंट को प्लॉट करूँगा तो ये एक्स एक्सिस पे आएगा, ठीक है, ये हमारा एक्स एक्सिस पे आएगा और आर पॉइंट भी नहीं आएगा और एस पॉइंट भी हमारा एक्स एक्सिस पे आएगा, ठीक है, ये भी एक्स पे आ रहा है और ये भी एक्स पे आ रहा है, बाकी जो पॉइंट है वो एक्स एक्सिस पे नहीं आ रहे। तो पी आर और टी जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हमें यहाँ पर दो पॉइंट दे रखे हैं, पी पॉइंट दे रखा है और क्यू पॉइंट दे रखा है। हमें क्या बोला है, एब्सिसा और पी, पी का एब्सिसा और क्यू के एब्सिसा का डिफरेंस निकालना है, दोनों को माइनस करके बताना है। तो पी जो है हमारे पास पॉइंट दे रखा है माइनस टू और थ्री, तो इसका जो एब्सिसा होगा वो क्या होगा, वो माइनस टू होगा, ठीक है। जो भुज होगा पी का वो माइनस दो होगा और क्यू का जो है, क्यू पॉइंट हमारा माइनस थ्री और फाइव है, तो इसका भुज क्या हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा। अब हमें करना क्या है, इनका डिफरेंस निकालना है, तो माइनस टू में से हमें माइनस करना है माइनस का थ्री, तो minus two minus minus plus हो गया और माइनस प्लस माइनस प्लस का वन, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर हमें चार पॉइंट दे रखे हैं और ये बताना है कि जो पॉइंट है वो कहाँ पर लाई करेंगे, ठीक है। तो पहला पॉइंट जो है वन और वन दोनों पॉजिटिव है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा ये, ठीक है। और सेकंड है वन और माइनस वन, तो ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, और माइनस वन और वन ये हमारा किसमें कर रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में, और जो लास्ट वाला है वो थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये क्या बोला है, ये एक ही चतुर्थांश में स्थित नहीं है, तो ये सारे के सारे अलग अलग हैं, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वह बिंदु जहां दोनों निर्देशांक अक्ष मिलते हैं कहलाता है। The point of intersection of a coordinate axis is. अब यहाँ पर अगर मैं ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, जहाँ ये मिलते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम ओरिजिन बोलते हैं, मूल बिंदु। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मूल बिंदु के भुज और कोटि हैं, तो मूल बिंदु जो है वो हमारा जीरो जीरो होता है, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दोनों निर्देशांक अक्ष के बीच के कोण का माप है। The measure of the angle between the coordinate axis is. अब यहाँ पर हमारे पास जो एक्स एक्सिस है और वाई एक्सिस है और सेंटर में जो बनता है वो हमारा ओरिजिन होता है, तो यहाँ पर कितने डिग्री का एंगल बनाते हैं, ये हमेशा नब्बे डिग्री का एंगल बनाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा आ गया ऑप्शन नंबर डी बी। अगला क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन है, एक्स अक्ष से बिंदु P की लंबित दूरी है, the perpendicular distance of the point minus four minus three from the X axis. तो इसको अच्छी तरीके से समझने के लिए हम इसको कार्टेशियन प्लेन में पहले प्लॉट कर लेते हैं। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब माइनस फोर और माइनस थ्री है तो ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में कहीं आएगा, माइनस फोर और माइनस थ्री। तो अगर मैं एक्स एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, तो ये कितने यूनिट होगा, ये हमारा होगा माइनस थ्री यूनिट, उतना ही होगा जितना वाई से वाई पर है, तो minus three is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, वाई अक्ष से बिंदु P माइनस सात और दो की लंबित दूरी है, the perpendicular distance of the point minus seven to two from the Y axis. अब देखिए ये पॉइंट जो है हमारा माइनस सेवन और टू है, तो ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा, जैसे कि यहाँ ले लिया हमारा माइनस सेवन और टू है। अगर हम इस पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस ड्रॉ करना है वाई एक्सिस पे, तो दूरी कितनी होगी, दूरी होगी उतनी ही जितना इसका एक्स कोऑर्डिनेट है, तो माइनस सेवन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, मूल बिंदु से बिंदु P तीन और चार की दूरी है, तो मूल बिंदु से पूछिए, तो यहाँ पर अगर मैं कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ करता हूँ, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, दोनों पॉइंट पॉजिटिव है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होंगे। एक्स हमारा कितना है, थ्री है और वाई कितना है, फोर है, तो एक्स थ्री है, एक्स वन टू थ्री और वाई कितना है, फोर है, तो ये हमारा फोर यूनिट हो गया, ठीक है, ये फोर यूनिट हो गया, ये थ्री यूनिट हो गया। अब हमें मूल बिंदु यहाँ से दूरी बतानी है, तो अगर मैं यहाँ पर ए से बी की दूरी निकालनी है तो मेरे को पाइथागोरस थ्योरम निकालनी पड़ेगी, इसको मैंने एक्स ले लिया, तो हमारा एक्स स्क्वायर बराबर होगा तीन का स्क्वायर जमा चार के स्क्वायर के, तो ये नौ और सोलह एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर हो गया मेरा पच्चीस, तो एक्स आ जाएगा अंडर रूट ट्वेंटी फाइव, तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी, five unit, option number D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें यहाँ पर चार पॉइंट दिए हुए हैं, ठीक है, इसमें से बोलना है कि कौन से बिंदु मूल बिंदु के नज़दीक है, तो सबसे पास कौन सा है जो ओरिजिन के क्लोज है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। पहला पॉइंट तो हमारा माइनस फाइव और ज़ीरो है, तो एक्स हमारा माइनस फाइव और ज़ीरो है, तो हमारा यहाँ कहीं आएगा माइनस फाइव और ज़ीरो। दूसरा हमारा है zero minus three, zero minus three, तो एक दो तीन, यहाँ आ गया ज़ीरो माइनस थ्री, और दूसरा है हमारा एक दो तीन, ठीक है, और ये हमारा एक दो तीन यहाँ आएगा, थ्री और ज़ीरो, और दूसरा है चौथा है हमारा चार, ये आ गया हमारा ज़ीरो और चार। तो कौन सा पास हो जाएगा? देखिए जो आपका बी पॉइंट है और सी पॉइंट है, दोनों ही तीन यूनिट दूरी पर है, ठीक है। तो हमारा जो आंसर होगा बी और सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये थे हमारे चैप्टर नंबर थर्ड के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.